गिंते आती हो तो गिल्लो पाकस्तान देख सको तो देख लो पाकस्तान एक दो तीन चार पाँच पाँचों मारे गए ये पाकस्तान की बुझदिले और भरतिय सेना की जाबाजी की तस्वीर है कश्मीर में पाकस्तान की साजिश का आज सेना ने एक और सबूत जारी कर दिया है केरंस सेक्टर में पाक फॉज की बॉर्डर एक्शन टीम ने पिछले महीने घुस पैट की कोशिश की थी लेकिन बैट के पाँच दहशत गर्दों को जवानों ने वहीं का वहीं धेर कर दिया आज उसका वीडियो भी सब के सामने आ गया लेकिन भारतिये फॉज की नजरों से वो बच नहीं सके पाँचों को धेर कर सेना ने घुस पैट की सारी कुश्चों को नाकाम कर दिया तस्वीरे देखिए पाँचों आतं की अलग-अलग जगों पर धेर हैं बैग और हत्यार भी साफ-साफ नजर आ रहे हैं हाल ही में सेना ने माचिल सेक्टर में भी पाकस्तान की बॉर्डर एक्शन टीम के घुस पैट की साजिशों को नाकाम किया था आपको बता दे कि पाकस्तान की बॉर्डर एक्शन टीम पाक फॉज और देशतगर्दों की एक मिली जुनी टीम होती है जिसका काम LOC पर आतंकी वारदात को अंजाम देना होता है जब से कश्मीर से अनुछे 370 हटा है कश्मीर में दहशतगर्दी पर लगाम लग गई है इससे बेचेन पाकिस्तान की बॉर्ड एरेक्शन टीम LOC पर लगतार घुसपैट की कोशिशे कर रही है लेकिन भारतिय सेना के आगे उनकी एक नहीं चल रही यही कारण है कि पाकस्तान कई तरह के हथकंडे अपना रहा है उसके पालतू आम लोगों में खौफ भरने का काम कर रहे है इसलिए कश्मीर के कई इलाकों में शेहर की दिवारों पर रहे श्मय रूप से धमकी के पोश्टर चिपकाए गए है आतंकी संगठन अलबदर ने इस पोश्टर के माध्यम से आम लोगों और कारोबारियों को कई धमक्या दी है वही पाकस्तान ने मसूद को भी छो दिया है मतलब अगर पाकस्तान का बैट प्लान काम नहीं आया तो आतंक्यों के सहरे वो अब घाटी में तनाव पैदा करना चाहता है ब्यूर रिपॉर्ट भारत तक